हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EducaTion Adda 99 पे। दोस्तों यहाँ पर बीएड और डीएलएड की आज से यहाँ पर सेकंड काउंसलिंग प्रारंभ कर दी गई है, ठीक है। तो सेकंड काउंसलिंग फॉर्म आप कैसे भर पाएंगे, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों आपने अगर फर्स्ट काउंसलिंग में फॉर्म भरे थे तो क्या आपको सेकंड काउंसलिंग में फॉर्म भरना होगा, इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे, ठीक है। इसी के साथ दोस्तों बहुत से कैंडिडेट ऐसे हैं जो अपनी आईडी लॉगिन कर रहे हैं तो यहाँ पर लॉगिन में प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। तो इसका भी सोल्यूशन हम आपको बताएंगे। इसी के साथ दोस्तों रिक्त सीट कितना बचा है ये कैसे पता कर सकते हैं, ये भी हम आपको आगे इस वीडियो में बताने वाले हैं, ठीक है। तो इसके लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। तो दोस्तों डीएलएड या बीएड की सेकंड काउंसलिंग फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले तो आपको कोई सा भी एक ब्राउजर ओपन कर लेना है। फिर सर्च बार में आपको A C E R T C G search कर लेनी है। जैसे ही सर्च करेंगे फिर यहाँ पर A C E R T C G लिखा हुआ आ जाता है, इस पर क्लिक कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पर ए सी ई आर टी की आप ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाते हैं, ठीक है। अब सेकंड काउंसलिंग फॉर्म भरने के लिए देखिए यहाँ पर अलग अलग लिंक दिया गया है। बीएड का भरने के लिए यहाँ क्लिक कीजिए, डीएलएड वाले यहाँ क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। वैसे दोनों का प्रोसेस सेम रहेगा, ठीक है। वीडियो को आप देखते रहिए, आपको पूरा जानकारी मिल जाएगा। अब इसके बाद दोस्तों इस प्रकार से पेज आ जाता है, तो यहाँ पर बीएड या डीएलएड ऑनलाइन काउंसलिंग है तो लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो देखेंगे दोस्तों यहाँ पर तीनों का, ठीक है, यहाँ पर बीए, बीएड, डीएलएड ये सभी का यहाँ पर स्टार्ट हो गया है, ठीक है। आज की डेट से यहाँ पर आप देख पाएंगे 10 अक्टूबर से यहाँ पर स्टार्ट हो गया है, ठीक है, और 14 अक्टूबर तक, यानी कि आपको बहुत ही कम समय दिया जा रहा है सेकेंड काउंसलिंग में फॉर्म भरने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों फॉर्म भरने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर देखिए क्लिक टू अप्लाई का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, इसी पर आपको क्लिक कर लेना है। तो सबसे पहले दोस्तों चलिए आप लोगों को यहाँ पर सेकंड चरण की काउंसलिंग की प्रक्रिया के बारे में आपको डिटेल में बता देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों इसके लिए ऑनलाइन काउंसलिंग फॉर्म आप देख पाएंगे 10 से लेकर 14 अक्टूबर तक आप इसमें भर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर इसमें दावा आपत्ति के लिए सूची आपका 17 को जारी कर दिया जाएगा, ठीक है, जिसमें 18 तक आप इसमें दावा आपत्ति कर पाएंगे। फिर दोस्तों द्वितीय चरण की यहाँ पर फाइनल मेरिट लिस्ट है वो आपकी 21/10/2024 को जारी कर दी जाएगी, ठीक है। इसके बाद दोस्तों लिस्ट में आए जितने भी विद्यार्थी होंगे वो यहाँ पर 25/10/2024 तक एडमिशन ले पाएंगे। इसके बाद दोस्तों सेकंड चरण की सेकंड मेरिट लिस्ट की प्रक्रिया भी कुछ इस प्रकार से होगी, देख पाएंगे यहाँ पास इंपॉर्टेंट डेट्स दिए गए हैं, ठीक है। तो इन सभी डेट्स पर दोस्तों हम आपको बिल्कुल अपडेट देते रहेंगे। बस आपने हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना है ताकि आपको सही समय पर और सही डेट पर यह सारी जानकारी मिल सके। अब दोस्तों चलिए जानते हैं कि सेकंड काउंसलिंग के लिए फॉर्म कैसे भरना है, ठीक है। इसके लिए दोस्तों यहाँ पर जो आपको क्लिक टू अप्लाई का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसी पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे फिर आपके सामने इस प्रकार से न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर सेकंड काउंसलिंग के संबंध में कुछ निर्देश दिया गया है, ठीक है, आइए इसे आपको बता देते हैं। तो देखिए जो नए कैंडिडेट अप्लाई करेंगे वो ध्यान से देखेंगे, ठीक है। इसमें फर्स्ट में बताया गया है कि आवेदन करते समय किसी भी तरह का संशोधन अभ्यर्थी भुगतान से पूर्व तक स्वयं कर सकता है, भुगतान के पश्चात किसी भी तरह का संशोधन संभव नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे आप पेमेंट करते हैं तो उसके बाद आप इसमें एडिटेड नहीं कर पाएंगे, ठीक है। पेमेंट से पहले आप कर सकते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। और सेकंड में बताया गया कि छत्तीसगढ़ से बाहर राज्य के छात्र शासकीय महाविद्यालय में आवेदन फॉर्म जमा नहीं कर सकते तथा अशासकीय महाविद्यालय में केवल जनरल कैटेगरी में फॉर्म जमा कर सकते हैं, ठीक है। तो जो बाहर के छात्र हैं वो यहाँ पर से केवल यहाँ पर जो प्राइवेट कॉलेज होते हैं उसी में फॉर्म भर सकते हैं और जनरल कैटेगरी से फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। शासकीय महाविद्यालय में वो फॉर्म नहीं भर सकते, ठीक है। इस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे। अब दोस्तों आपको फॉर्म भरने के लिए स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की ओर आ जाना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपको देखने के लिए मिल जाता है, देखिए यहाँ पर नए स्टूडेंट भी इसमें फॉर्म भर सकते हैं, न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दे दिया है। लेकिन दोस्तों इससे पहले चलिए जानते हैं कि जो पुराने स्टूडेंट है फर्स्ट काउंसलिंग में भी फॉर्म भरे थे, क्या उसको फॉर्म भरना है कि नहीं, ये पहले आपको डिटेल में बता देते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन लॉगिन के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना होगा, ठीक है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे फिर यहाँ पर आपसे लॉगिन मांगा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड और ये कैप्चा कोड डालकर लॉगिन करेंगे। तो जैसे ही दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड और कैप्चा कोड डालकर यहाँ पास आप लॉगिन करते हैं तो, तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से अगर एरर शो हो रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ से ओके पर क्लिक कर लेना है। ओके पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे में आपको देखिए फॉरगेट पासवर्ड का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। इस फॉरगेट पासवर्ड के ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिए। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे फिर इस प्रकार से पेज ओपन होकर आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पास आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर को डाल देना है और ये जो कैप्चा कोड है उसको यहाँ पास डाल देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आपके रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड को भेज दिया जाता है, उसे कुछ इस प्रकार से फिल करना है और यहाँ से दोस्तों अब आपको लॉगिन करना है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर आप लॉगिन करते हैं इसके बाद भी दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एरर आता है कि इनकरेक्ट यूजर नेम और पासवर्ड करके, तो आपको क्या करना है, देखिए ऐसी स्थिति में आपको दोबारा काउंसलिंग कराना होगा, ठीक है। और ये जो एरर आ रहा है वो किन कारणों से आता है, आइए ये भी आपको कंफर्म करा देते हैं, ठीक है। इसके दोस्तों मेनली दो कारण है। पहला तो दोस्तों आपको कोई सा भी कॉलेज अलॉट हुआ था जिसे दोस्तों आपने न तो एक्सेप्ट किए और न ही reject किए, ठीक है। इन कारणों से दोस्तों आपको काउंसलिंग प्रक्रिया से बाहर कर दिया जाता है। और दूसरा इसके कारण है दोस्तों, अगर आपको कॉलेज अलॉट हुआ था जिसे आपने एक्सेप्ट कर दिए थे, इसके बावजूद भी आपने उस कॉलेज में जाकर एडमिशन नहीं लिए तो भी दोस्तों आपको काउंसलिंग प्रक्रिया से बाहर कर दिया जाता है। और ये जो काउंसलिंग प्रक्रिया से बाहर किया गया है इसके संबंध में दोस्तों यहाँ पर डिटेल से जानकारी अगले चरण की प्रक्रिया के संबंध में दिया गया है, ठीक है। इसमें दोस्तों यहाँ पर आप स्क्रॉल करते हुए डायरेक्ट यहाँ पर सिक्स पॉइंट पे आएंगे तो देख पाएंगे इसमें स्पष्ट रूप से बता दिया गया है कि जो अभ्यर्थी प्रक्रिया में not reported या किसी कारण से बाहर हो गए हैं वे अगले चरण में दोबारा शुल्क भुगतान करके पंजीयन करा सकते हैं, ठीक है। तो अगर दोस्तों आपको काउंसलिंग प्रक्रिया से बाहर कर दिया गया है, आपकी आईडी लॉगिन नहीं हो रही, तो ऐसी स्थिति में दोस्तों आपको दोबारा यहाँ पर काउंसलिंग कराना होगा, ठीक है। दोबारा यहाँ पर शुल्क भुगतान करके नए रजिस्ट्रेशन से करना होगा। तो चलिए कैसे करना है ये अब आपको बताते हैं। तो दोस्तों अब आपको सेकंड काउंसलिंग का फॉर्म भरने के लिए क्या करना होगा, इस वाले पेज पे आ जाना होगा। अब दोस्तों इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए न्यू रजिस्ट्रेशन का जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है इसी पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हैं फिर इस प्रकार से पेज ओपन होकर आ जाता है। नियम शर्त पढ़ लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर एक्सेप्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है।
जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे फिर इस प्रकार से पेज ओपन होकर आ जाएगा। अब देखिए दोस्तों, इसके बाद यहाँ पास स्थायी निवासी राज्य में यहाँ पास आप छत्तीसगढ़ के हैं तो छत्तीसगढ़ सेलेक्ट कीजिए और अदर स्टेट वाले दोस्तों यहाँ पर अदर स्टेट का चयन कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सेलेक्ट एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पास क्लिक करते हैं, अब यहाँ पास आपको ध्यान देनी है जो पुराने कैंडिडेट है, ठीक है, जो फर्स्ट काउंसलिंग में फॉर्म भरे थे लेकिन उसको यहाँ पर काउंसलिंग प्रक्रिया से बाहर कर दिया गया है, तो वो कैंडिडेट क्या करेंगे, यहाँ पास आपको नए मोबाइल नंबर से रजिस्ट्रेशन करना होगा, ठीक है। आप वही मोबाइल नंबर दोबारा यूज करेंगे तो यहाँ पास ऑलरेडी रजिस्टर्ड दिखाएगा, तो इस कारण से आपको नए मोबाइल नंबर से रजिस्ट्रेशन करना है। और जो नए कैंडिडेट है जो एक बार भी फॉर्म नहीं भरे थे वो यहाँ पास अपना मोबाइल नंबर भी कोई सा भी मोबाइल नंबर इंटर कर सकते हैं, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। इसके बाद दोस्तों आपको सिंपली से गेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर चार अंकों का जो ओटीपी भेजा गया है उसे कुछ इस प्रकार से इंटर कर लेना है। फिर दोस्तों यहाँ पर नीचे में आपको जो सबमिट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हैं फिर देखेंगे इस प्रकार से न्यू पेज ओपन होकर आ जाता है, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एग्जाम नेम आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप बीएड के लिए फॉर्म भर रहे हैं तो बीएड सिलेक्ट कीजिए, डी और डीएलएड वाले यहाँ पर प्री डीएलएड सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपने प्री डीएलएड का रोल नंबर जो व्यापम वाला है उसका रोल नंबर आपको डाल देना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेना है और नीचे में दोस्तों यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर शो करेगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे इंटर पासवर्ड, ठीक है। तो पासवर्ड आपको किस प्रकार से बनाना है उसका एग्जाम्पल आपको स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, ठीक है। इसी प्रकार से आप अपना एक पासवर्ड बना लीजिए और सेम पासवर्ड को दोस्तों दोबारा आपको यहाँ पास इंटर कर देना है। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पास आप अपना पासवर्ड वगैरह और सारा चीज इंटर कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों सिंपली से आपको इस सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाता है, ठीक है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है, ठीक है, आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाता है। अब दोस्तों आपको आगे का फॉर्म भरने के लिए यहाँ पर क्लिक here to login के ऑप्शन पर क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और जो अभी आपने पासवर्ड बनाया है उससे लॉगिन करके भरना होगा, ठीक है। तो आगे की प्रक्रिया के संबंध में दोस्तों हमने पहले ही वीडियो बना दी है, बीएड काउंसलिंग के लिए अलग से बनाए हैं और deled counselling के लिए अलग से बनाए हैं, ठीक है। आप वो वीडियो देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक हमने दे दी है और कमेंट बॉक्स में भी पिन करके उसका लिंक हम डाल देंगे, ठीक है। तो वो वीडियो देखकर आप आगे की पूरी प्रक्रिया फॉर्म भर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों चलिए अब आपको बताते हैं कि किन कैंडिडेट को दोबारा काउंसलिंग फॉर्म भरना होगा और किन कैंडिडेट को दोबारा काउंसलिंग फॉर्म नहीं भरना होगा, ठीक है। तो ध्यान से समझिएगा, यहाँ पास काफी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। देखिए दोस्तों, अगर आपने फर्स्ट काउंसलिंग में फॉर्म भरे थे और आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में भी नाम आ गया और इसे reject करने के बाद सेकंड मेरिट लिस्ट में भी नाम आ गया और इसके बाद भी दोस्तों अगर आप एडमिशन नहीं लिए हैं तो ऐसी स्थिति में दोस्तों आपको काउंसलिंग प्रक्रिया से बाहर कर दिया जाता है और आपको दोबारा काउंसलिंग फॉर्म भरना होगा, ठीक है। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पास ये भी ध्यान दीजिएगा कि अगर आपने फर्स्ट काउंसलिंग में फॉर्म भरे थे और आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आता है और सेकंड मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ जाता है और नियमतः आपको एक बार reject करने का ऑप्शन दिया जाता है और आपने इस कॉलेज को reject भी कर दिया, तो इस स्थिति में दोस्तों आपको दोबारा काउंसलिंग कराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपने एक बार reject किया है तो आपको थर्ड मेरिट लिस्ट के लिए यहाँ पर आप एलिजिबल है, ठीक है, आपको सेकेंड काउंसलिंग में स्वतः ही शामिल कर लिया जाएगा। इसी के साथ दोस्तों ऐसे भी कैंडिडेट है जिन्होंने यहाँ पर फर्स्ट काउंसलिंग में फॉर्म तो भरा था, लेकिन उसका न तो फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आया और न ही सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम आया। तो ऐसी स्थिति में भी दोस्तों आपको किसी भी प्रकार से सेकंड काउंसलिंग कराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि नियमतः जब तक आपका किसी भी मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आ जाता तब तक आपको दोबारा काउंसलिंग कराना नहीं पड़ेगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपने जो कॉलेज प्रेफरेंस चयन किए हैं उसमें बदलाव, तो ऐसी स्थिति में दोस्तों यहाँ पर लॉग इन करके आप फिलअप मॉडिफाई चॉइसेस का आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक कर लीजिएगा। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको पेमेंट करना होगा, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे भुगतान वाला पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ से दोस्तों तीन सौ रुपए आपको पेमेंट करना होगा। पेमेंट आपका डन हो जाने के बाद दोस्तों आप अपने कॉलेज में बदलाव कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पास आप ध्यान दीजिएगा कि अगर आप अपने कॉलेज प्रेफरेंस में बदलाव करना चाहते हैं तो ऐसी स्थिति में दोस्तों आपको सबसे पहले तो कितना रिक्त सीट बचा है ये आपको देख लेनी होगी, ठीक है। जिस कॉलेज में ज्यादा रिक्त सीट बचा है उस कॉलेज का अगर आप चयन करते हैं तो ऐसी स्थिति में आपके नाम आने के चांसेस यहाँ पर बढ़ जाएंगे। लेकिन दोस्तों अभी तक यहाँ पर कितना रिक्त सीट बचा है फर्स्ट काउंसलिंग के बाद वो जारी नहीं किया गया है। यहाँ पर आप देख पाएंगे बिल्कुल भी शो नहीं कर रहा है। ये दोस्तों यहाँ पर आपका सीट मैट्रिक्स है जो यहाँ पर सब पहले का है, ठीक है, फर्स्ट काउंसलिंग का। अभी तक दोस्तों यहाँ पर जो कितना रिक्त सीट बचा है वो जारी नहीं किया गया है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर जारी किया जाता है तो रिक्त सीट कितना बचा है ये भी हम आपको बता देंगे। साथ ही साथ दोस्तों हम आपको ये भी बताएंगे कि अपने कॉलेज में प्रेफरेंस में चेंज कैसे कर पाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों आप चैनल सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, आगे आपको सारी जानकारी दे दीजिएगी। उम्मीद है दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को समझ में आ गया होगा कि सेकेंड काउंसलिंग कैसे कराना है और किन कैंडिडेट को कराना है, ठीक है। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। इसी प्रकार की दोस्तों लगातार अपडेट पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब फिर से मिलेंगे आपके साथ एक नए वीडियो लेकर, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद।